गाइस आज का वीडियो आप बिल्कुल भी skip मत करना क्योंकि आप में से काफी सारे लोग के मेरे पास कमेंट आते रहते हैं कि जो हमारा control center है MI की device को पूरा ग्रे हो चुका है क्योंकि आपको पता इससे पहले जो control center था ब्लर वाला control center था जो कि आप बिना APK के या बिना रूट करें आपको जो ब्लर वाला control center था तो वापस आ जाता था तो आज की वीडियो मैं आपको एक complete process बताने वाला हो जो क्यार without APK होने वाला है वो बस आपको internal settings को change करना और आपका जो control center है वो ग्रे से ब्लर हो जाएगा तो वीडियो को पूरा watch करते रहना बिल्कुल भी skip मत करना और अगर आपके trick वर्क करते हैं तो या कमेंट्स में thank you ज़रूर बोलना और वीडियो को like कर देना और ऐसी amazing tips and tricks के लिए चैनल को subscribe भी कर देना और यार या आपको बता दू काफी सारे Xiaomi के phone में work कर जाएगा जितने भी आपके Redmi के phone है वो सब मे जाएगा यह सिव 95KB का app है आपको इसको open कर लेना है जैसी इस एप को आप open करोगे तो आपको इतने सारी चीज़े दिखेगी तो आपको थोड़ा नीचे scroll down करना है आपको जैसी scroll down करोगे तो यहाँ पर आपको device level list देखने को मिल जाएगा देख सकतो device level list यहाँ पर लिख list जो इसमें spelling लिखे हुई है देख सकतो आप इसकी spelling क्या लिखे है यहाँ पर device level list की मैं आपको यहाँ से सही से read करा देता हूँ देख सकतो यह आपको same to same यही spelling लिखने है जैसे capital लिखा वैसे capital और जितना small लिखा है उतना small तो आप इसकी values यहाँ पर देख सकते हो V1, C1 और G1 लिखा हुआ है तो आपको इस पर क्लिक करना है device level list पर और यहाँ पर एक edit value को option मिल जाएगा तो edit value को option पर जाना है और आपको यहाँ पर क्या करना है देख सकते हैं V1, C1, G1 है अगर आपके में V1, C2 और G1 है तो इसमें भी कोई tension नहीं है दोनों में आपको क्या करन यहाँ पर आपको C1 के पास आना है तो C1 से आपको change करके C3 कर देना है और G1 से इसको change करके G3 कर देना है और आपका G2 या C2 जो भी है आपको V1, C3 और G3 कर देना है और यहाँ पर save changes पर click कर देना है जैसे आप save changes पर click कर दोगे आपको इसको हटा देना है और bind के साब में setting आपको same to same setting बना लेनी है आपको करना क्या है बस आपको इपने फोन को एक बार रिबूट करना है दिखाई तो आपको simply एक बार रिबूट होने दून इसे आप आपने फोन को रिबूट करने के बाद सब्सक्र लिस और हम उपन करोंगे तो आप आपके device में शो नहीं कर रहा है वो device level list का तो आपको system जो है वो आपको बिल्कुली manually add कर लेना है देख सकते हो MIUI का logo आ चुका है मतला हमारा device reboot हो रहा है तो इसे reboot होने देते हैं तब तक आप video को like कर दोगर पसंद आ रही है तो बिल्कुल perfectly work कर रहा है इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है तो आप भी अपनी device में same चीज करके इसे on कर सकते हो और bind के से आपको कोई problem आ रही है bind के से आएगी नहीं पर अगर आ रहे कोई भी problem तो आपको क्या करना है वापस से यहाँ पर आपको को रिबूट कर देना है तो आपको जो ग्रेव वाले control center था वह वापस आ जाएगा पर अगर आपको कोई दिक्कत आती है तब ही करना अगर कोई दिक्कत आती है तो पर मेरे साब से समें कोई भी दिक्कत नहीं आएगी तो आपको पसंद आती है अगर आप प्रिक वर्क करें लाइक कर देना और यहीं तक इती थांक्यू गाइस हमारी वीडियो देखने के लिए